maharashtra के अमरावती जिले में पूर्व सांसद और बीजेपी नेता नवनीत राणा की रैली में हंगामा और जमकर नारेबाजी हुई। बता दें कि घटना खल्लार गांव की है, जहां नवनीत राणा अपने विधायक पति रवि राणा की युवा स्वाभिमान पार्टी की उम्मीदवार रमेश बुंदेले के समर्थन में प्रचार कर रही थी। नवनीत राणा ने आरोप लगाया है कि जब वे भाषण दे रही थीं तभी कुछ लोगों ने उनके खिलाफ गंदे इशारे किए और अल्लाह हू अकबर के नारे भी लगाए। राणा का कहना है कि जैसे ही उनका भाषण समाप्त हुआ, उन पर कुर्सियां फेंकी गईं और स्थिति को संभालने के लिए हंगामा मच गया। उन्होंने आगे बताया कि उनके सुरक्षा गार्डों ने उन्हें किसी तरह सुरक्षित वाहन तक पहुंचाया, लेकिन हिंसक भीड़ ने उन्हें गालियां देते हुए हमला करने की कोशिश की। नवनीत राणा ने इस मामले में अमरावती पुलिस थाने में 50 से 60 व्यक्तियों के खिलाफ जो है शिकायत दर्ज करवाई। उन्होंने चेतावनी दी कि अगर आरोपियों को जल्द गिरफ्तार नहीं किया गया तो हिंदू संगठन द्वारा आंदोलन किया जाएगा। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है और किसी भी अफवाह से बचने की अपील की है। इस पूरे मामले में पुलिस ने यह भी कहा है कि इस तरह की घटनाओं में शामिल लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। प्रशासन ने लोगों से शांति बनाए रखने की भी अपील की है। बता दें कि यह घटना ऐसे समय में हुई है जब पिछले महीने ही नवनीत राणा को एक धमकी भरा पत्र भी मिला था। अक्टूबर में उन्हें 10 करोड़ रुपए की मांग करते हुए एक पत्र भेजा गया था। पत्र में आमिर नामक व्यक्ति ने पैसे की मांग की थी। राणा की शिकायत पर पुलिस ने इस मामले में भी जांच शुरू की थी। ये पत्र 11 अक्टूबर को राणा के घर के एक कर्मचारी को मिला था, जिसके बाद उनके निजी सचिव विनोद गुही ने अमरावती के राजपोट पुलिस थाने में औपचारिक शिकायत दर्ज कराई थी। इन घटनाओं से ये साफ होता है कि नवनीत राणा और उनके समर्थकों को लगातार धमकियों और हमलों का सामना करना पड़ रहा है, जिसके बाद राज्य प्रशासन और पुलिस ने सख्ती से कार्रवाई करने का भी वादा किया है। नवनीत राणा की रैली में हुई इस घटना पर आप क्या कुछ कहेंगे, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही साथ देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए बने रहें Jansatta के साथ।